Hello friends, welcome to channel current affair updated. This is Dewashish Awasthi. जैसे आपको पता होगा हम टू मिनट सीरीज में इंपॉर्टेंट viceroy कंप्लीट करा रहा था मैं आपको। ये लास्ट लेक्चर, इसके बाद viceroy कंप्लीट हो जाएंगे, याद रखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। इरविन लास्ट डिस्कस किया था हमने, ओके। तो नेक्स्ट viceroy आते हैं after Irwin, Lord Willingdon. Time period देखिए 1931 से 1936। इनकी टाइम पर सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी क्या होती है, that is communal award. Remember 1932 में इसको मैकडोनल्ड अवार्ड भी कहते हैं, क्योंकि उस टाइम पर जो ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर थे इनका नाम था रैमसे मैकडोनल्ड, वही ये अवार्ड अनाउंस करते हैं। अवार्ड नहीं रहता ये, एक तरीके से एक तरीके से सेपरेट इलेक्टोरेट प्रोवाइड कर देते हैं ऑप्रेस क्लासेस को इंडिया में। तो अभी मुस्लिम्स को दिया था, अब, अब ऑप्रेस क्लासेस जिसको आप दलित्स कह रहे हैं उनको प्रोवाइड कर दिया जाता है। सो याद रखिएगा इस पर गांधी बड़े निराश होते हैं। तो this is very important, communal award किनके टाइम पर आया था। नेक्स्ट सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो 1931 में होती है, जिसकी वुमेन रिप्रेजेंटेशन याद रखिए इंडियन वुमेन की रिप्रेजेंटेशन सरोजिनी नायडू कर रही है और कांग्रेस की रिप्रेजेंटेशन आपको याद रखिएगा महात्मा गांधी कर रहे हैं। सो, ये कॉन्फ्रेंस होती है लंदन में, तो this is important at the time of Lord Willingdon, okay. और थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस भी विलिंगटन के टाइम पे हुई थी 1932, जिसमें ऑफकोर्स कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया था, ना ही फर्स्ट में पार्टिसिपेट किया था ना ही थर्ड में। सेकंड में महात्मा गांधी ने कांग्रेस के साइड से पार्टिसिपेट किया था, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं इन्हीं के टाइम पर, विलिंगटन के टाइम पर पूना पैक्ट साइन होता है between Gandhi and Ambedkar. This is very famous because of this communal award, याद रखिएगा उसको सॉर्ट आउट करने के लिए पूना पैक्ट 1932 में साइन होता है, ठीक है। डिटेल्स मैंने लेक्चर से पढ़ाई हुई, अभी तो हम सिर्फ रिफॉर्म्स देख रहे हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 सबसे बड़ा एक्ट, याद रखिएगा, पूछा है कौन सा एक्ट है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ये भी विलिंगटन के टाइम पर ही पास होता है। बर्मा को सेपरेट कर दिया था, बर्मा मतलब आज की में Myanmar was separated from India in 1935। तो ये कुछ एक्टिविटीज थी जो विलिंगटन के टाइम पर बहुत फेमस थी। नेक्स्ट viceroy जो आते हैं, this is very important, Lord Linlithgow. Remember इनका टाइम पीरियड देखिए 1936 से 1944, सबसे ज्यादा टाइम के लिए कोई जो viceroy रहे हैं वो कौन है, Lord Linlithgow. टाइम पीरियड देखिए बहुत बड़ा है, ओके। इस टाइम पर कांग्रेस मिनिस्ट्री जो रहती हैं, जो state में बहुत सारी मिनिस्ट्रीज रहती हैं, वो रिजाइन कर देती हैं। रीजन क्योंकि सेकंड वर्ल्ड वॉर हो गया 1939 में, और सेकंड वर्ल्ड वॉर जब हो गया है, सेकंड वर्ल्ड वॉर भी इन्हीं के टाइम पर है, रिमेंबर स्टार्ट होता है। और इस टाइम पर जब सेकंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो रहा है तो इस टाइम पर आप जो इंडियंस है, इंडियंस को पार्टिसिपेट करा रहे हैं सेकंड वर्ल्ड वॉर पे बिना कांग्रेस के से पूछे, तो इस बात पर कांग्रेस मिनिस्ट्रीज 1939 में याद रखिएगा रिजाइन कर देती हैं। तो ये बड़ा फेमस पॉइंट है at the time of Lord Linlithgow. Tripuri crisis होता है, बड़ी बड़ा फेमस है। त्रिपुरी मध्य प्रदेश में एक जगह है जहां पे क्राइसिस होता है। क्राइसिस मतलब एक्चुअली कांग्रेस की मीटिंग थी, जो सेशंस होते हैं वो था 1939 में, जिसके प्रेसिडेंट इस टाइम के सेशन के थे सुभाष चंद्र बोस। याद रखिए उन्होंने हराया किसको था, पट्टाभी सीतारमैया को, जो गांधी जी के बड़े इंपॉर्टेंट एजेंट थे। बट ऑफकोर्स जिसके बाद सुभाष चंद्र बोस का बहुत अपोजिशन होने लगता है, वो फाइनली छोड़ के चले जाते हैं और वो फॉर्म कर लेते हैं फॉरवर्ड ब्लॉक 1939 में। ये भी Linlithgow के टाइम पर हो रहा है, याद रखिएगा। कौन फॉर्म कर रहा है, सुभाष चंद्र बोस, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लाहौर रेजोल्यूशन बड़ा फेमस है। रेजोल्यूशन ये क्या है, ये रेजोल्यूशन याद रखिए मुस्लिम लीग का रेजोल्यूशन है, जहां पर मुस्लिम लीग एक separate nation that is Pakistan की डिमांड करती है 1940 में। ये भी Linlithgow के टाइम पर होता है। Linlithgow इंडियंस को कि सेकंड वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करो, थोड़ा सा लालच देने की कोशिश करते हैं। उस टाइम पे Linlithgow ऑफर या तो अगस्त ऑफर 1940 में आता है, ठीक है, तो याद रखिए, बट इसको मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों ही रिजेक्ट कर देते हैं, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं इंडिविजुअल सत्याग्रह होता है इनके टाइम पर 1940 से 41 के बीच में। सबसे पहले इंडिविजुअल सत्याग्रह के जो पर्सन थे वो थे विनोबा भावे। सेकंड जो सत्याग्रही थे जिन्होंने इंडिविजुअल सत्याग्रह किया था वो था जवाहरलाल नेहरू। थर्ड जो थे वो ब्रह्मदत्त थे। तो पूछा था फर्स्ट इंडिविजुअल सत्याग्रह किसने स्टार्ट किया था, आंसर विनोबा भावे, याद रखिएगा। नेक्स्ट इंडियन नेशनल आर्मी 1942 में फॉर्म होती है, ये भी Linlithgow के टाइम पर हो रही है। क्रिप्स मिशन आता है भारत में, अगेन भारत को लोगों को कंसोलिडेट करने के लिए कि भाई आप हमारे वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करें, but of course Cripps mission भी फेल हो जाता है, बट 1942 में Linlithgow के टाइम आ रहा था। इस टाइम पे एक बड़ी, बहुत बड़ी मूवमेंट होती है, that is quit India movement. Mahatma Gandhi आपको पता है इस मूवमेंट को स्टार्ट करते हैं, बट ऑफकोर्स स्टार्ट करने के पहले ही उनको जेल ले जाया जाता है। वो यहाँ पर एक स्लोगन भी देके जाते हैं, डू और डाई, याद रखिएगा। तो भारत छोड़ो आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट बड़ी फेमस है। नेक्स्ट वॉइस आते हैं लॉर्ड Wavell, टाइम पीरियड है 1944 से 47। इनके टाइम पर एक इंपॉर्टेंट, अ, फॉर्मूला आता है, सीआर फॉर्मूला, याद रखिएगा। ये पूछा जाता है सीआर फॉर्मूला किसके टाइम पर आता है, आंसर इज 1944, याद रखिए at the time of Lord Wavell के टाइम पर, ठीक है। एक मैं बता दूं, एक म्यूटिनी भी होती है, ठीक है, रॉयल इंडियन नेवी म्यूटिनी, ठीक है, यहाँ पर मैं लिखा नहीं, आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। रॉयल इंडियन नेवी म्यूटिनी 1946 में हो रही है, वो भी किसके टाइम पर हो रही है, लॉर्ड Wavell के टाइम पर हो रही है, ये भी आप नोट डाउन करिए, ठीक है। और आपको मुझे कमेंट बॉक्स में होमवर्क भी दे रहा हूं मैं, देसी लियाकत पैक्ट, ठीक है, देसी लियाकत पैक्ट साइन होता है, मतलब एक एग्रीमेंट बनाने की कोशिश की जाती है, देसी लियाकत पैक्ट, वो किसके टाइम पर हुआ था, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। उस टाइम पर viceroy कौन थे, ये आपका होमवर्क है, ओके, कुछ होमवर्क भी देना चाहिए आपको, ठीक है। नेक्स्ट Wavell प्लान होता है, Wavell एक प्लान लाते हैं जिससे इंडियंस को मनाने की कोशिश चल रही है, जिसके लिए एक मीटिंग भी होती है शिमला में, जिसको हम शिमला कॉन्फ्रेंस कहते हैं, ये भी लॉर्ड Wavell के टाइम पर होता है। वर्ल्ड वॉर सेकंड का एंड भी यहीं पर होता है, क्योंकि आपको पता होगा जापान पे फाइनली जापान सरेंडर कर देता है जब उसमें एटॉमिक बॉम्ब गिराए जाते हैं हिरोशिमा और नागासाकी में, remember that is on 6 November and 9 November 1945, okay. Desi Liaquat pact आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ओके। इन्हीं के टाइम पर याद रखिए कैबिनेट मिशन आती है 1946 में, और इस कैबिनेट मिशन के अकॉर्डिंग इसको हेड कौन करते हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, कैबिनेट मिशन को हेड किसने किया था। चलिए मैं बता देता हूं, पैट्रिक लॉरेंस ने इसको हेड किया था, ओके। इसी को देखते हुए कि इंटरनल गवर्नमेंट बनती है by which is led by Nehru on 2 September 1946, okay. फिर ब्रिटिश जो मुस्लिम लीग रहती है वो अपोज करती है और एक मूवमेंट चलाती है, इसे कहते हैं डायरेक्ट एक्शन डे, जो 16 अगस्त 1946 में हुआ था। इस टाइम पे भी जो viceroy थे that is Lord Wavell थे, ओके। फिर this is important Attlee declaration, this is very famous, 20 Feb 1947 को डिक्लेरेशन होती है जहां पर जो ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर, इनका नाम है क्लेमेंट एटली, वो डिक्लेयर करते हैं कि भारत को ब्रिटिशर्स जो है वो मैक्सिमम 30 जून 1948 तक छोड़ देंगे, रिमेंबर। और एक और बात अनाउंस करते हैं कि अब जो viceroy हैं लॉर्ड Wavell, उनको हटा के जो नेक्स्ट viceroy हैं वो बनने वाले हैं आपके लॉर्ड Mountbatten, जिनका टाइम पीरियड है 1947 से 1948। और ये आते ही सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी करते हैं, that is partition plan. Remember 3 June 1947 को पार्टीशन प्लान, जिसको आप डिकल बर्ड प्लान भी कह सकते हैं या Mountbatten प्लान कह देते हैं, जिससे इंडिया पाकिस्तान का पार्टीशन को प्लान रखते हैं। Remember this is very famous at the time of Lord Mountbatten. Radcliffe commission, जिससे इंडिया पाकिस्तान की बाउंड्री लाइन की आपको पता होगा डिवीजन होता है, रिमेंबर 1947 में एक कमीशन बनाई जाती है। इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पास होता है 15 अगस्त 1947 को, जिससे इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल जाती है। इसके इंडिपेंडेंस मिलने के बाद एक याद रखिएगा C Rajagopalachari, this is very famous, 48 से 50 तक ये भारत की आपको याद रखना है last GOVERNORGENERAL of India रहते हैं। ओके, viceroy था, अब इनका GOVERNORGENERAL ऑफ इंडिया नाम वापस रख दिया गया, आप देख रहे हैं यहाँ पर। और ये ऑफिस जो है 1950 के बाद ये खत्म हो जाता है। तो लास्ट एक्ट जो पूछा है कि last GOVERNORGENERAL of India who is an Indian, तो answer is what, that is C Rajagopalachari. Okay, तो यहाँ पे इतने भी इंपॉर्टेंट viceroy GOVERNORGENERAL थे वो सब मैंने कंप्लीट करा दिए हैं क्विक रिवीजन में, और एक, एक दो होमवर्क भी दे दिया। आई होप आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। लेकिन आप चाहते हैं सर इसका डिटेल लेक्चर चाहिए और हमें डिटेल में पढ़ना है, तो उसके लिए आपको हमारे कोर्सेज ज्वाइन करना पड़ेगा। एप्लीकेशन में लिंक दिया हुआ है, याद रखिएगा, आप एप्लीकेशन डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोर्सेज देखिए, इंडिविजुअल कोर्सेज भी देखना चाहते हैं वो भी मिल जाएंगे, कंप्लीट कोर्सेज UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं state सर्विसेज की, तो जरूर एक बार मुझे कॉल करें, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। सिर्फ नोट्स चाहते हो, नहीं चाहते हो lectures, video lecture, notes order कर सकते हो, उसका Sample मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। हैंड रिटन नोट्स हैं, घर तक कोरियर किए जाएंगे। ओके, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और याद रखिए नोटिफिकेशन का बटन दबाएं, इसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। यहाँ पर हमारा टॉपिक जो था याद रखिए Mountbatten, यहाँ पर कंप्लीट होते हैं हमारे viceroy। आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। और क्या चाहते हो भाई, जो चाहते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, आपको क्विक रिवीजन में वो लेक्चर हम तुरंत प्रोवाइड करेंगे। Thank you.